Hello and welcome back to channel one guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने NEET UG 2022 exam appear की है। तो अब क्या होता है कि अब अगर आपको आपके करियर में कोई भी चॉइस करनी होती है, कौन से कोर्स में जाना है, कौन से कोर्स को admission लेना है, कौन से करियर में, कौन से फील्ड को एज ए करियर चूज़ करना है, तो उसके लिए काफ़ी डिसीजंस होते हैं, जिसमें से एक होता है आपके एंट्रेंस एग्जाम। अगर आपने एंट्रेंस एग्जाम दी है, चाहे वो NEET हो या फिर कोई अदर एंट्रेंस एग्जाम हो, स्पेशली NEET की अगर हम बात करें, हमारे चैनल नर्सिंग के रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं हम हमारे चैनल पर, तो हम NEET की ही बात करेंगे। तो अगर आपने NEET exam दी है या फिर आपकी BSc nursing entrance exam दी है या फिर कोई भी मेडिकल एग्जाम दी है, एंट्रेंस एग्जाम दी है, तो उसके बाद आपको क्या करना चाहिए जिससे आपको अच्छा कॉलेज मिले, अच्छा कोर्स मिले। मतलब ऐसा कॉलेज जो आप चाहते हो, काफ़ी दिनों से आपके माइंड में है कि इस कॉलेज में अगर admission हो जाए तो बेस्ट रहेगा, या, या फिर ऐसे लोकेशन, मतलब ये लोकेशन पे मेरा कॉलेज होना चाहिए, या फिर इस सिटी में मुझे admission लेना है, सीखना है। तो इस, इस बारे में अगर आपको ये चीज़ें आपको आगे जाके फुलफिल करनी है तो कुछ 9-10 चीज़ें हैं जो आपको करनी चाहिए। अब आप NEET exam देकर आते हो घर पे, तो उसके बाद ये चीज़ें आपको करनी बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो को स्किप ना करें, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। इस वीडियो में ऐसे कुछ चीज़ें आपको समझ में आएगी, सीखने को मिलेगी, जो कि आपके करियर को एक शेप देने में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगा। ये चीज़ें कहीं पर नहीं मिलेगी, ये बस हमारे चैनल पर मिलेगी। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करते रहिए, वीडियो को लाइक करिए। तो सबसे पहली चीज़ जो आप, जब आप एग्ज़ाम देकर आते हो तो आपको सेटल डाउन होना है, देखना है कि क्या चीज़ें चल रही है और आ, कैसा आपको मतलब क्या लगता है आपके परफॉर्मेंस के अनुसार, क्या सोचते हो, कौन से सिटी में, कौन से स्टेट में, कौन से लोकेशन पर आ, आप चाहते हो स्टडी करना, ये चीज़ आपको पहले करनी है। सेकेंड थिंग, अब क्या होता है कि जब आप आपका एग्ज़ाम देकर आते हो तो आपको एक आइडिया हो जाता है कि आपका परफॉर्मेंस कैसा आ गया है। उसके अकॉर्डिंग आपको समझ में आता है कि आ, कौन से कोर्स में आपको admission मिल सकता है या फिर कौन से कोर्स में आपको admission लेना चाहिए। तो बैठना है आपको एंड सोचिए कौन सा कोर्स बेस्ट है, कौन से कोर्स में admission लेना बेस्ट रहेगा। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे रहते हैं कि उन्होंने ऑलरेडी डिसाइड किया होता है और उसके बेसिस पर उनका स्टडी उन्होंने किया होता है, उस बेसिस पर उनका परफॉर्मेंस वो मतलब परफॉर्म करते हैं, उस बेसिस पर सब कुछ प्रिपरेशन होता है एंड उसके बाद एग्जाम देते हैं। लेकिन मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो बस देने के लिए एग्जाम दे देते हैं, फिर उसके बाद एग्जाम के बाद रिजल्ट्स के बाद डिसाइड करते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो उन स्टूडेंट्स के लिए मैं बोलूँगा कि आप आफ्टर योर एग्जामिनेशन आप आपका परफॉर्मेंस असेस करिए, मतलब क्या लगता है आपको, और उस बेसिस पर आप लिस्ट बनाइए कौन से कोर्सेज में आप इंटरेस्टेड हो, कौन से कोर्सेज आप कर सकते हो। और जो भी कोर्सेज आपको लगता है कि इस कोर्स में आपको admission मिलेगा तो फिर अकॉर्डिंग टू प्रायोरिटी, मतलब एक नंबर पे दो नंबर, इस तरीके से वन आफ्टर अनदर आप प्रायोरिटी बनाइए एंड उनकी लिस्ट बनाइए, एक प्रायोरिटी लिस्ट बनाइए।
थर्ड थिंग, जो भी लिस्ट आपने बनाई है कोर्सेज की, उन कोर्सेज की डिटेल इंफॉर्मेशन आप निकालिए। आपको खुद को एज अ स्टूडेंट, आपको खुद को भी एंड अगर कोई पेरेंट देख रहा है तो पेरेंट ने भी खुद से अपने स्टूडेंट्स के लिए, अपने बच्चों के लिए भी ये इंफॉर्मेशन निकालना ज़रूरी है। अगर आपको B S C nursing, B pharmacy, B D S और B M S, B H M S या फिर जो वेटरनरियन डॉक्टर्स है, इन कोर्सेज के रिगार्डिंग अगर आपको जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल पर हमने काफ़ी वीडियोस बनाए हैं, तो जो कि आप देख सकते हो। उस वीडियोस की उनकी प्लेलिस्ट या फिर उन वीडियोस को हम आई बटन पे दे देंगे, वहाँ से आप देख सकते हो। तो इन कोर्सेज की आप इन्फॉर्मेशन ले लीजिए and that will be very helpful for you. अब जब आप कोर्सेज की इन्फॉर्मेशन ले लेते हो तो आप लिस्ट डाउन करिए कॉलेजेस, मतलब कॉलेजेस की लिस्ट बनाइए। मान लो अगर आपने सबसे पहले प्रायोरिटी पर रख दिया एमबीबीएस, तो एमबीबीएस के कुछ ऐसे कॉलेजेस अकॉर्डिंग टू प्लेसेस, मतलब अगर मैं पुणे में रहता हूँ तो मैं चाहूँगा मुझे एडमिशन पुणे में ही मिले, तो पुणे के कुछ कॉलेजेस और फिर अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस फिर दूर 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 ऐसे लिस्ट में बनाऊँगा। तो आपको यही चीज़ करनी है, आपके लोकेशन के अनुसार और आपके कन्वीनियंस के अनुसार लिस्ट बनाइए कॉलेजेस की उस पर्टिकुलर कोर्स में। तो अगर मान लो आपने चार कोर्सेस लिखे हैं, एमबीबीएस लिखा है, बीडीएस लिखा है, बीएमएस लिखा है और बीएस नर्सिंग लिखा है और मान लो फिजियोथेरेपी भी लिखा है, तो उन हर एक कोर्सेज के ऐसे कुछ 15-20 कॉलेजेस आप निकाल के रखिए, उनकी लिस्ट बनाइए। पांचवी जो चीज़ है, इसके लिए आपको बाहर आना पड़ेगा। आप एग्ज़ाम दे देकर आप आते हो तो आपको बाहर जाना पड़ेगा। मैक्सिमम कॉलेजेस को विजिट देने की कोशिश करिए, most of the private colleges. अब गवर्नमेंट कॉलेज को विजिट देने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इट्स एवरीथिंग इज, मतलब सब कुछ वहाँ पर जो होना चाहिए वो होता है मोस्ट ऑफ द टाइम. लेकिन कुछ प्राइवेट कॉलेजेस में अगर आप विजिट देते हो तो फिर आपको एक आइडिया आ जाएगा, मतलब आपका जो भी कंसेप्ट आपके माइंड में ऑलरेडी हुआ होता है एडमिशन लेने से पहले, वो कंसेप्ट आपके माइंड में होता है, आपका अपना खुद का कंसेप्ट होता है, आपके पेरेंट्स ने जो भी बताया हुआ होता है या फिर आपके फ्रेंड्स ने, आपके सीनियर्स ने, आपके ब्रदर सिस्टर इन्होंने, तो वो कंसेप्ट आपके माइंड में होता है। लेकिन जो रियल कंसेप्ट है या फिर जो भी रियल चीज़ें हैं वो आपको जब आप किसी कॉलेज को विजिट करते हो, जब आप जाकर देखते हो क्या चीज़ें हैं, क्या चल रहा है, तो आपको समझ में आएगा एग्जैक्टली ग्राउंड पे इस बारे में, इस कोर्स के बारे में क्या चीज़ चलती है। तो जो भी पांच कोर्सेज, चार कोर्सेज जो भी आप लिस्ट करोगे, उनमें से जितने भी कॉलेजेस की लिस्ट आप बनाओगे तो उनमें से कम से कम चार पांच कॉलेजेस को आप विजिट करो। अब ये क्या है कि विजिट करना इस मतलब ये ईजी नहीं रहेगा, will need lot of expenses, but try करो कि आपके लोकेशन के नज़दीक जितने भी कॉलेजेस है उनको विजिट करो ताकि आपका जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाए और कौन सी चीज़ें ज़रूरी है उस चीज़ के रिगार्डिंग प्रिपेयर होने के लिए ये चीज़ आपको हेल्प करेंगे। इसलिए विजिट करना कॉलेजेस को काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Six thing that you need to do is, जब आप कॉलेज विजिट करते हो तो आपका जो कंसेप्ट होता है डेफिनेटली वो चेंज होता है कुछ हद तक। तो उसके बाद जब आपका कंसेप्ट चेंज होता है उसके बाद आप फिर से कॉलेजेस की लिस्ट जो आपने बनाई है, कोर्सेज की list according to the courses, उन लिस्ट, उस लिस्ट को देखिए एंड अगर आप चाहो तो उसे रीअरेंज करने की कोशिश करें। उसको अकॉर्डिंग टू द ग्राउंड, जो रियलिटी है ग्राउंड लेवल पर, उस रियलिटी के बेसिस पर उसको रीअरेंज करके रखिए। सातवीं चीज़ आपको ये करनी है कि अब जब के चलो अब एक आपने एग्ज़ाम दी है जुलाई में, तो डेढ़ दो महीना आप लगा लो, फोर्टी फाइव डेज लगा लो कि रिजल्ट को चला जाएगा। तो इस 45 डेज के बाद जब आपका रिजल्ट आता है तो जो भी लिस्ट आपने बनाई है इस व्यू से आपको बनानी है, इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बनानी है कि आगे जाकर आपको जो प्रोसेस होती है एडमिशन की उसमें आपको प्रेफरेंस फीलिंग, मतलब आपके चॉइस फीलिंग देनी पड़ती है, चॉइस आपको देने पड़ते हैं कॉलेजेस की, कोर्सेज के अनुसार। तो उस वो जो चॉइस आप देने वाले हो वो अभी से ही आपकी प्रिपेयर होनी चाहिए, ताकि एट दैट टाइम जब चॉइस फिलिंग का डेट्स आएंगे, चॉइस फिलिंग का जो भी वो ओपन होगा, वो जो भी प्रोसेस चलता रहेगा, उस टाइम पर आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं पड़े। इसलिए अभी से ही इस प्रकार से आप चॉइस बनाइए। मान लो अगर आपकी प्रायोरिटी पहले एमबीबीएस है, बीडीएस है, बीएससी है, फिजियोथेरेपी है, तो जो भी कॉलेज की लिस्ट आपने बनाई है तो चॉइस फिलिंग में आप हंड्रेड से भी ज़्यादा कॉलेजेस डाल सकते हो। तो आप पहले एमबीबीएस के कॉलेजेस डाल सकते हो, फिर बीएमएस, बीएचएम, जो भी कॉलेजेस है वो आप वन मतलब एक ही बारे में सब कॉलेजेस अदर कोर्सेज के भी डाल सकते हो। तो इस हिसाब से आपको चीज़ें रेडी रखनी है, प्रिपेयर रखनी है। और जब आपका रिजल्ट आता है आपके एंट्रेंस एग्जाम का, तो उस रिजल्ट के बेसिस पर आपको फिर आइडिया आ जाता है कट ऑफ, लास्ट ईयर का कट ऑफ, और जो भी आपने लिस्ट बनाई है कॉलेजेस की और लास्ट ईयर का कट ऑफ और आपका रिजल्ट, उस बेसिस पर आपको हेल्प होगी कि कौन सा कॉलेज कौन से प्रायोरिटी लेवल पर रखे, मतलब एक नंबर पे कौन सा कॉलेज रखना चाहिए, दो नंबर पे कौन सा रखना चाहिए, according to the last year cut off and your marks. अब ये हुई बात कॉलेजेस की, कौन से इंस्टीट्यूट में जाना चाहिए, लोकेशन एंड एवरीथिंग। इसी के साथ इंपॉर्टेंट चीज़ें है आपके डॉक्यूमेंट्स। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान में रखनी है आफ्टर your NEET exam, आपको जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है एवरीथिंग, आपका पासपोर्ट साइज फोटो, आपके Aadhaar card, PAN card, everything you should keep prepared. हर एक चीज़ प्रिपेयर होनी चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपका कास्ट सर्टिफिकेट, आपके वैलिडिटी ऑफ द कास्ट. तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप कैटेगरी में आते हो, किसी भी कैटेगरी में आते हो, तो उनके रिजर्वेशन, अगर आपको उनके बेनिफिट्स अगर आपको एंजॉय करने हैं तो उसके लिए डॉक्यूमेंट्स काफ़ी ज़रूरी है। और आप किसी भी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं लेकिन अगर आपके पास कागजात नहीं है, डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो आपको वो बेनिफिट्स बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। एक और चीज़ आपको ध्यान से देखनी है, जब आप कॉलेज विजिट करोगे तो वहाँ पर स्कॉलरशिप्स मिलती है या नहीं, आपके कैटेगरी के अनुसार कितनी स्कॉलरशिप मिलेगी, कितनी अवेलेबल होती है और क्या चीज़ें होती है। जब आप कॉलेज विजिट करोगे वहाँ पर आपको ये एक और चीज़ देखनी है, वहाँ पर हॉस्टल फैसिलिटीज़ है या नहीं, कैंटीन में फैसिलिटीज़ है या नहीं, अदर एक्टिविटीज़ है ना, ये है या नहीं, जो रियल स्टाफ्स कितना है, मतलब अकॉर्डिंग टू द मतलब डॉक्यूमेंट्री स्टाफ कितना है और प्रेजेंट रियल स्टाफ कितना है, ये चीज़ें एंड बाकी अदर चीज़ें जो होती है वो आपको वहाँ पर जाकर देखनी है जब आप कॉलेज जाते हो। लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट टिप मैं आपको दूंगा, don't worry and don't hurry. अब जब आप पास आउट होते हो, मतलब जब आपका रिजल्ट आता है या फिर जब आप एग्जाम देते हो, तो मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है कि जो प्रोसेस है एडमिशन की, मतलब नीट की जो एग्ज़ाम आप देते हो, फिर रिजल्ट आएगा, फिर उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है नीट के नीट के रिगार्डिंग आपको प्रोसेस के बारे में अगर जानकारी चाहिए तो आप हमारे साथ कॉल बुक कर सकते हो, हमारे साथ बात कर सकते हो। हम आपको गाइडेंस देंगे, पूरा गाइडेंस देंगे, कौन सा कॉलेज लेना चाहिए, everything, all guidance you will be given. उसके अलावा हमारे चैनल पर नीट के रिगार्डिंग एक पूरी प्लेलिस्ट है जो 2022 के 2021 2022 के बैच है उनके लिए हमने वीडियोस बनाए थे, उसमें हमने नीट की प्रोसेस एक्सप्लेन की है, कट ऑफ्स के बारे में हमने डिस्कस किया है, और जो चॉइस फिलिंग होती है उसके regarding, CAP rounds, mop up rounds के रिगार्डिंग हमने वो वीडियोस बनाया है। तो वो प्लेलिस्ट आप देखिए, आई बटन में हो सके तो मैं उसे दे दूंगा। तो ये जो पूरा प्रोसेस होता है काफ़ी लेंदी प्रोसेस होता है। तो पहले आपका रजिस्ट्रेशन होगा, फिर उसमें काफ़ी कुछ चीज़ें चेंजेस होगी, फिर उसके फ़ीस पे करनी पड़ेगी, फिर उसके बाद आपको चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आएगा, फिर आपको चॉइस फिलिंग देने पड़ेगी, उसमें चेंजेस करने का फिर से डेट आएगा, फिर उसके बाद फर्स्ट राउंड होगा, सेकेंड राउंड, थर्ड राउंड अगर होता है या नहीं होता है तो उसमें काफ़ी चीज़ें डिपेंड करती है। फिर उसके बाद आपका मॉप अप राउंड होता है, स्पॉट एडमिशन होते हैं। तो ये जो पूरा प्रोसेस है ये काफ़ी लेंदी प्रोसेस होता है, तो इसको टाइम लगेगा। तो काफ़ी बार ये हमेशा से, जब से मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट किया है, हमेशा से मुझे ये क्वेश्चन एडमिशन के दौरान, एडमिशन के पीरियड में आता है कि सर कॉलेज कब स्टार्ट होगा, लेक्चर कब स्टार्ट हो गए, क्लासेस कब स्टार्ट होगी। तो आपको किसी भी प्रकार की घाई करने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी प्रकार का रश करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम के बाद और कॉलेज शुरू होने से पहले का जो टाइम है आपके पूरे लाइफ में अब यही ऐसा टाइम रहेगा जो आप एंजॉय कर सकते हो, जिसको आप पूरी तरह से यूज़ कर सकते हो। आप अपने तरफ से, अपने मतलब आपको जैसे चाहे आप वैसे रह सकते हो, क्योंकि इसके बाद आपको स्टडी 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 है, फिर उसके बाद आपको असाइनमेंट्स, एग्जाम, इंटरव्यूज़ एंड काफ़ी कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको इस जब आपको आपका कॉलेज शुरू होता है उसके बाद आपको करने पड़ते हैं। सो, अभी जो सिक्स मंथ्स का टाइम है, enjoy, relax, don't worry, don't hurry. काफ़ी लोग आपको बार बार पूछेंगे कब आपका कॉलेज शुरू होने वाला है, आपने यहाँ पर एडमिशन नहीं लिया, नेबर वाला बंदा उसने इस कोर्स में एडमिशन लिया है, वो मतलब किसी और का एग्जाम्पल दे दे के आपको परेशान करेंगे, बट आपको परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। ध्यान से आपको पता होना चाहिए आप क्या करने वाले हो, क्या करना है आपको और क्या करने जा रहे हो। ये जो पॉइंट्स मैंने बताए हैं ये काफ़ी ज़रूरी है आपको एज अ स्टूडेंट्स जानना, समझना, क्योंकि अगर आप एग्ज़ाम दे जाते हो तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि at the last moment, at the peak hour फिर आपको फिर आपको भाग दौड़ करना पड़ता है, यहाँ पर इसके लिए भागो, उसके लिए भागो। अगर आप यही चीज़ आपको पहले से पता हो तो आगे वाले जो भी टेंशन है, कन्फ्यूजन है, वो स्ट्रेस है, बंद हो जाएगा और एक रिलैक्सिंग मोड में आप सब कुछ जो आपका एडमिशन प्रोसेस है, पूरी जो प्रोसीजर है वो हो जाएगी और आपको अच्छे कॉलेज में best college according to your performance मिलेगा एंड जो भी आपका रहेगा वो सबसे बेस्ट रहेगा। सो फॉर that हो सके तो ये चीज़ें फॉलो करिए। उम्मीद करता हूँ आपको ये जो भी पॉइंट्स मैंने बताए हैं आपको हेल्पफुल लगे हो, अच्छे लगे हो, तो डेफिनेटली लाइक करें इस वीडियो को। जो भी चीज़ आपको अच्छी लगी, जो भी पॉइंट आपको अच्छा लगा या फिर कुछ उसके रिगार्डिंग कुछ अगर आप कहना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइए। कुछ सजेशन है वीडियो के रिगार्डिंग, इस पर वीडियो बनाए उस पर वीडियो बनाए, तो उसका भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बोल सकते हो। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ शेयर करिए और ऐसे ही आपका प्यार हमारे साथ बरकरार रखिए। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.